Hello everyone, welcome back to Namaste Canada. मैं हूं नीरज। अभी की जो वीडियो है ये the Chanakya dialogues YouTube channel से है और इसका टाइटल है Pakistan accepts India's conditions, will travel to India for World Cup, the Chanakya dialogues with Major Gaurav Arya. काफ़ी इंटरेस्टिंग टाइटल है। पहले उन्होंने एशिया कप के लिए इंडिया के ऊपर प्रेशर डाला था और धमकियां दी थी, बट अब देखते हैं कैसे स्टैंड चेंज हुआ है और Major Gaurav Arya के क्या व्यू पॉइंट्स, व्यूज़ हैं उसके बारे में, और अपने विचार भी आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट ज़रूर कीजिए। तो let's start this video.
साहब, आप हिंदुस्तान में जो आईपीएल खेलने की भीख मांग रहे हो, आप इसलिए नहीं मान रहे कि पाकिस्तान के पास बड़ा टैलेंट है क्रिकेट का। आप इसके लिए बाबर आजम 15 करोड़ 20 करोड़ लो, बाबर आजम के खानदान ने इतने पैसे नहीं देखे। You don't marry your own brother. Ilhan Omar did that, she married her own brother, क्योंकि इसको ग्रीन कार्ड मिल जाए। और अमेरिका, अगर आप 5 बार गलती करते हो इसका मतलब आपके खून में प्रॉब्लम है, आपको वफादारी से प्रॉब्लम है। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं Major Gaurav Arya और आप देख रहे हैं Chanakya Dialogues. इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों। और खास तौर से आप लोग जो हमारा चैनल देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते, बॉस ये तो बहुत नाइंसाफी है। ये बात ना मोगैम्बो को पसंद है, ना शोले के ठाकुर को पसंद है, ना गब्बर को पसंद है, ना किसी और को पसंद है दोस्तों। तो बेल आइकन जरूर दबाइए। और हाँ, हमारा एक इंग्लिश का चैनल भी है ना, Chanakya Dialogues इंग्लिश, याद है? मैं लगातार आपको बोलता रहता हूँ, रिक्वेस्ट करता रहता हूँ, वहां पे भी जाके एक बार घंटी बजाइए। बहुत मेहनत करते हैं हमारी टीम वाले, मैं तो खैर क्या ही मेहनत करता हूँ, वो लोग बेचारे बहुत मेहनत करते हैं। तो एक बार जाके वहां पे भी सब्सक्राइब कर दीजिए। अच्छा दोस्तों, आज जो खबर है ना, दो तीन मोटी मोटी खबरें हैं। एक तो क्रिकेट के ऊपर है, दूसरी जो खबर है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जो लोग छोड़ छोड़ कर जा रहे हैं उसके ऊपर मैं आपको कुछ मसालेदार बातें बताऊंगा जो लोग भूल गए हैं, लेकिन ये वाकया हुआ था डेढ़ दो साल पहले, ठीक है, I think pre Covid हुआ था ये वाकया। और तीसरी चीज जो है वो ये है कि G20 के ऊपर फिर पाकिस्तान ने अपने आप को जलाया, बरनौल लगाया और फिर एक बार अपने आप को जला लिया। तो ये आज का मसाला है दोस्तों। अच्छा, सबसे पहले आते हैं, ये खबर जो है ये आ रही है आईसीसी से, और आईसीसी का ये कहना है कि Pakistan confirms that they will travel to India for World Cup. Pakistan ने बोल दिया है कि साहब हम भारत आएंगे वर्ल्ड कप खेलने के लिए। अच्छा, आपको पता है कि कंट्रोवर्सी चल रही थी एशिया कप में, भारत ने कहा हम नहीं जाएंगे, फिर पाकिस्तान ने, तो मुझे लगता है कोई सुलह हो गई है, कुछ मामला हो गया है कि भारत न्यूट्रल वेन्यू में खेलेगा, पाकिस्तान नहीं आएगा, लेकिन पाकिस्तान की टीम इंडिया जरूर आएगी खेलने के लिए, ठीक है ना। तो देखिए, अपनी अपनी मजबूरियां होती हैं। मैं तो नहीं चाहता कि हमारे क्रिकेट के कोई भी संबंध हो, ना मैं चाहता हूं भारत वहां पे जाए, ना मैं चाहता हूं पाकिस्तान यहां पे आए। अगर मेरी पर्सनल आप राय मांगे तो मेरी तो यही राय है कि we should have no relationship whatsoever.
ये सारा कुछ मामला छलावा है, ये फ्रॉड है, चार सौ बीस है। लेकिन ठीक है, हो रहा है तो ठीक है, डन। वैसे भी क्रिकेट विकेट मैं ज़्यादा देखता नहीं हूँ, एक ज़माने में देखता था, I don't watch cricket too much, but ये चीज़ है, अब इन्होंने बोल दिया है कि uh, पाकिस्तान ने कंफर्म कर दिया कि yes we will go to India. अच्छा, दूसरी चीज़ है, Imran Khan ने you know एक अप्रैल में एक बयान दिया था यार, अब वो बयान दोबारा इंटरनेट पे घूम रहा है। क्या बयान दिया था Imran Khan ने कि भाई अगर इंडिया अलाउ नहीं करती पाकिस्तानी प्लेयर्स को आईपीएल में खेलने के लिए तो खैर कोई बात नहीं, और इंडिया बड़ा एरोगेंट हो गया है क्योंकि इंडिया बहुत सारे पैसे दिए। अप्रैल का बयान है, आज का नहीं है, लेकिन आज की तारीख में गर्दिश कर रहा है। तो Imran Khan ने ये बोल दिया कि नहीं साहब, ये तो आ, आ, इंडिया बड़ा एरोगेंट हो गया है, बड़ा घमंडी हो गया है। तो मैं आपको एक बात बताता हूँ Imran Khan साहब को ना, सर ये हमारे खुद के कमाए पैसे हैं। मैं आपको बताता हूँ, आपने पैसे की बात करी ना, तो let me tell you कि पैसे कितने हैं, आपको पता होना चाहिए, राइट। और ये हुजूर ये मांगे तांगे के नहीं है, जैसे कि सऊदी अरब से भीख मांग ली या यूएई से भीख मांग ली, चीन से भीख मांग ली, <laughs> आईएमएफ से भीख मांग ली, नहीं। बीसीसीआई का जो रेवेन्यू है इस साल का वो अड़तालीस हजार करोड़ है, अड़तालीस हजार करोड़, एक्चुअली अड़तालीस हजार तीन सौ नब्बे करोड़, ये तकरीबन मोटा मोटी छह अरब डॉलर बनता है ये। तो खान साहब मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि छह अरब डॉलर जो है ना, ये आपके मुल्क के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व से कहीं ज्यादा है, ठीक है ना। बात यह नहीं है कि इंडिया को घमंड है, भारत को गुरूर हो गया, अपने हो गया पैसे पे तो ठीक है, होना भी चाहिए, मेहनत की कमाई के, लेकिन बात गुरूर की नहीं है। आप कभी किसी और मुल्क ने कंप्लेंट करी है? अफगानिस्तान ने ले लो, अफगानिस्तान ने जो कि बहुत छोटी टीम है, तंजानिया ने कभी बोला है कि भारत को गुरूर हो गया? आप श्रीलंका को देख लीजिए, बांग्लादेश, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, किसी भी मुल्क को देख लीजिए जो क्रिकेट, किसी ने कभी कंप्लेंट करा है? ये सिर्फ पाकिस्तानियों को खुजली है। और मैं बताता हूं खुजली क्यों है दोस्तों। ये ये खुजली आईपीएल की है। ये खुजली ये है कि भाई इनको, Imran Khan कहता है कि हमारे पास भी बड़ा क्रिकेटिंग टैलेंट है। ओ भाई साहब, खान साहब, आप हिंदुस्तान में जो आईपीएल खेलने की भीख मांग रहे हो, आप इसलिए नहीं मान रहे कि पाकिस्तान के पास बड़ा टैलेंट है क्रिकेट का, आप इसके लिए कह रहे हो पैसा, IPL is money, IPL is money. और आपको पता है तो पाकिस्तान हर समय हमारे पास बड़े अच्छे फास्ट बॉलर हैं, इंडिया हमसे जलता है, इनका यही नैरेटिव है, इंडिया जलता है। ओ यार ठीक है यार, जलते तुम जाओ, हटो हटो भागो यहां से। हर समय चू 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 IPL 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 IPL. यार तुम्हारा जो है प्रीमियर लीग उसको बड़ा करो ना यार, तुम अपना खेलो। हमने कभी बोला है कि हमें पाकिस्तान में जाके खेलना है? हमने कभी नहीं बोला। तो तुम लोगों को मौत क्यों आती है यार कि आईपीएल खेलनी है, आईपीएल खेलनी है? Why why are you so concern कि हमें आईपीएल खेलनी है? इंडिया को बड़ा गुरूर है कि आईपीएल नहीं खेलने। It is not about talent. जो Imran Khan ने बोला झूठी बातें हैं, ये टैलेंट की बात है ही नहीं। ये बॉस सीधी सीधी जो बात है ना, सीधी सीधी बात, ये पैसे की है, क्योंकि पाकिस्तानी लीग में पैसा बिल्कुल नहीं है।
मोटा पैसा आईपीएल में है, करोड़ों की बोली लगेगी। अगर कल अलाउ करते हैं इनको कि भाई तुम आ जाओ इंडिया, फॉर एग्जाम्पल, उदाहरण में अलाउ नहीं करेंगे ना मैं चाहता हूं, लेकिन अगर कल अलाउ करते हैं, बाबर आजम पंद्रह करोड़ बीस करोड़ लो, बाबर आजम के खानदान ने इतने पैसे नहीं देखे होंगे, क्योंकि पाकिस्तानी में बनते हैं तकरीबन अस्सी करोड़ या पिचासी, पता नहीं कितने का, तीन सौ कितने का चल रहा है ये एक शॉट में, एक सीजन में, ठीक है, plus endorsements, plus ads, plus other contracts. एक बार बाबर आजम आएगा इंडियन रुपीस में डेढ़ सौ करोड़ रुपए कमाकर वापस जाएगा टोटल अगर हम बात कर लें तो डेढ़ सौ करोड़ अपने करियर में नहीं कमा सकता बाबर आजम, पूरी पाकिस्तान की क्रिकेट टीम नहीं कमा सकती जितना अकेला। इसीलिए है ये नहीं कि टैलेंट दिखाना है। और कब आईपीएल ने बोला कि यार हमारा आईपीएल बहुत बुरा चल रहा है क्योंकि पाकिस्तान, हमने तो कभी नहीं इन्वाइट करा आपको, आप जाएं, आप अपना प्रीमियर लीग खेलें, हम अपना खेलते हैं। There should be clear division. अरे मुल्क का बंटवारा हो गया एक बार सैंतालीस में, फिर क्यों पीछे पड़े हो यार? टमाटर दे दो, प्याज दे दो, दवाई दे दो, क्रिकेट खेलने दो, बॉलीवुड में चांस दे दो, वाई? एक बार मुल्क मिल गया आपको, आप खुश रहो अपनी जगह, हम अपनी जगह खुश हैं। We don't want anything of yours यार, हमें कुछ नहीं चाहिए पाकिस्तान का। आप क्यों मांगते फिरते हो यार? खैर मांगना तो आदत है यार, आदत से बाज कैसे आएगा आदमी। अच्छा, पाकिस्तान की क्रिकेट टीम के ऑलराउंडर पुराने जो है अब्दुल रजाक साहब, वो कहते हैं कि साहब न्यूजीलैंड की टीम जो आई है वो ऐसी टूटी फूटी घिसी पिटी टीम आई है क्योंकि लोग तो आईपीएल चले गए। New Zealand should have sent full team, some players have gone to IPL and some are unfit, there is not much interest in the series. यार फिर अब्दुल रजाक तुम रो क्यों रहे हो? जो क्रिकेट प्लेयर है उसको अपने बीवी बच्चे पालने हैं, उसको अपना घर देखना है यार, उसकी जिम्मेदारियां हैं। वो पाकिस्तान में क्या लेने जाएगा आप बताओ? पाकिस्तान में क्या लेने जाएगा वो? क्या दे रहा है पाकिस्तान उसको? तो जो स्पेयर कर सकते थे आप लोगों ने प्रेशर डाला, उन्होंने भेज दी टीम। आप लोगों ने प्रेशर डाला, आपने बोला नहीं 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 आना होना, बोला चलो ठीक है भेज देते हैं। अब आप कह रहे हैं कि अपनी टॉप टीम क्यों नहीं भेजी? टॉप लोग तो वहीं पे जाएंगे जहां पे टॉप का पैसा होगा भाई, क्यों नहीं समझ रहे? ये टैलेंट वैलेंट जुनून जज्बा जज्बे वाली कौम है, ये सब ड्रामा खत्म करो। It's a money game, ये पैसे का गेम है। आपके घर में भी अगर रिश्तेदार होंगे ना जो बाहर से आएगा, जिसके पास बड़ा पैसा होगा, छोटे बच्चे होते हैं मासूम, वो भी कहते हैं यार वो वाली बुआ है ना वो आ रही है, उसके पास बड़ा पैसा है, वो हमारे लिए गिफ्ट लेकर आएगी। छोटे बच्चे पांच साल उसको भी इतनी अकल होती है। आप इतने बड़े हो गए यार, आप अभी अभी तक मेच्योरिटी नहीं आई आप लोगों को। IPL is about cash, it's about money, it's about glamour, it's about projection world wide. IPL is entertainment. अगर आपको क्रिकेट का टैलेंट दिखाना है, टेस्ट क्रिकेट जाके खेलो, पांच दिन का टुक टुक करो, उससे टैलेंट दिखता है। आईपीएल ठीक है, आईपीएल में भी टैलेंट होता है, आईपीएल में भी बिग हिटर्स हैं, ग्रेट बॉलर्स, एक्सेलेंट फील्डिंग, ये सब होता है। पर ओरिजिनल क्रिकेट जो है, मैं जेन्युइन की बात नहीं कर रहा, ओरिजिनल क्रिकेट क्या है? Original cricket is test cricket. अगर आपको इतनी खुजली है ओरिजिनल क्रिकेट की, आप टेस्ट क्रिकेट खेलो आराम से, टुक टुक करो पांच दिन के लिए धूप।
यहां पे आईपीएल देखो, इतना कि आईपीएल चलेगा, आईपीएल चले गए, चले गए भाई, चले गए, जिसको जहां पे इंटरेस्ट होगा वहां पे जाएगा यार, you can't stop a person. अच्छा, G20 के डेलीगेट्स हैं, उन्होंने शिकारा राइड ली और बड़ा उनको मजा आया। और आरआरआर के स्टार आपने देखा होगा टीवी पे कल, रामचरण जो आए थे और कोरियन एम्बेसडर चैंग जे बोक के साथ वो नाटू नाटू पे उन्होंने डांस करा। Charan said that Kashmir is the coolest place to shoot films in India and it is a surreal feeling to visit the valley. आइए, स्वागत है सबका। एंड रामचरण तो वैसे ही सुपरस्टार है यार, is a superstar. Ramcharan आएगा, अपनी क्रू को लेकर आएगा, शूट करेगा Kashmir, अब तो चाहते हैं। और मैं खुद मैं खुद I I feel I am a honorary Kashmiri. मैं आपको बताता हूँ, मुझे ऐसी फीलिंग आती है मन से ना, मुझे इतनी मोहब्बत, इतना प्यार है Kashmir से। सब लोग आओ यार, why only Ramcharan? Ramcharan of course ये अपना खुद का घर का बंदा है ना, ये आएगा। Tom Cruise should come to valley यार, come to Kashmir. Tom Cruise should come, the top stars from the west should come shoot in Kashmir. आपको क्या चाहिए बताओ? Whatever you need it is available, whatever you desire it is available. Shoot in the valley, we are there. Bilawal Bhutto फिर से जल के खाक हो गया। बिलावल भुट्टो ने बोला है कि India wants to push a colonial agenda. यार मैं एक बात, मैं मैंने ना थोड़ी सी रिसर्च करी, रिसर्च तो नहीं, मुझे याद था, मुझे नाम वाम याद नहीं रहते ठीक से, तो मैंने भाई ये देखा, इल्हान उमर कांग्रेस वुमन है, वो जो जिहादी औरत नहीं है पागल जिसने अपने भाई से शादी करी थी, इस औरत ने अपने भाई से शादी कर ली कि इसको ग्रीन कार्ड मिल जाए। ये तो इनका कैरेक्टर है। देखो, आप किसी से शादी करो, काला गोरा मोटा पतला, किसी भी कास्ट का, किसी भी धर्म का, मुझे कोई लेना देना नहीं है, that's your personal business, but you don't marry your own brother. Ilhan Omar did that, she married her own brother क्योंकि इसको ग्रीन कार्ड मिल जाए और अमेरिका की सिटीजनशिप मिल जाए इसको। ये इनका ड्रामा देखो। Ilhan Omar and radical Islamist, Somalia की I think है ये lady, she is from Somalia, radical Islamist. Radical मतलब ये इल्हान उमर ऐसी है कि ये आप समझ लो she is Osama's younger sister, ना फट जाए कहीं अमेरिका में बटन दबा के किसी दिन। Imran Khan से जाके मिली और इल्हान उमर गई थी, she had gone to Pakistan occupied Kashmir, जिसको पाकिस्तानी बड़े गर्व से कहते हैं कि यार ये तो आजाद Kashmir है, ये वहां पे गई थी। ठीक है। दूसरा, डोनाल्ड ब्लूम जो पाकिस्तान में इनका एम्बेसडर है यूएस का, वो गया था पीओके। तो यार एक बात बताओ पाकिस्तान, तुम ले जाते हो मजे मजे से, जो आने को आने को तैयार बहुत कम लोग होते हैं एक्चुअली पाकिस्तान, पर तुम तो ले जाते हो। मैं एक पाकिस्तानियों को चैलेंज देता हूं, चलो बिल्लो तुम्हारे लिए बेटा चैलेंज है, और सारे पाकिस्तानी जो भी देख रहे हैं, पाकिस्तानी भाई बहन, कॉमन पाकिस्तानी, उनको चैलेंज है।
आप कलमा पढ़ के बना है पाकिस्तान, आप जज्बे वाली कौम हो, है हो ही, ठीक है, मैंने सब कर दिया, मैं भी लाहौरी बनने की कोशिश कर रहा हूं, है कर रहा हूं मैं। आप एक काम करो ना यार छोटा सा, आप ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन, आप उसकी मीटिंग क्यों नहीं करवाते अपने सो कॉल्ड आजाद Kashmir में? सो कॉल्ड आजाद Kashmir जो है ना, वहां पे बुलाओ ना आपके यार, मुसलमान देशों की मीटिंग करवाओ वहां पे, ओआईसी की मीटिंग करवाओ वहां पे, क्यों नहीं करवाते यार? पूरा ओआईसी की 57 कंट्रीज हैं, आप उनको इनवाइट करो वहां पे, इतना तो कर सकते हो। और चाइना को आप स्पेशल गेस्ट बुलाओ, चाइना तो अब्बू है आपके, आपके तीन अब्बू हैं, उसमें एक Major Gaurav Arya बड़ा अब्बू है, छोटा अब्बू चाइना है, तीसरा आप सऊदी अरब को बना चुके हो। तो भाई मैं आपसे ये पूछ रहा हूं कि आपको G20 की बड़ी खुजली मच रही है, कोई बात नहीं, आप करवा लो, आप बुलाते तो हो ही ना। आपने डोनाल्ड ब्लूम को बुलाया जो यूएस का एम्बेसडर है, आपने इल्हान उमर को बुलाया जो कांग्रेस वुमेन है, तो फिर आप क्यों और लोगों को आप वहां पे, वाई इस्लामाबाद यार? आप ओआईसी का इजलास बुलाओ और Kashmir के ऊपर बुलाना। मैं आपको आइडिया देता हूं, ये मेरा खुला चैलेंज है, Kashmir के ऊपर आप बुलाओ एक ओआईसी की मीटिंग और बोलो कि ये देखो सरहद पार भारत कितनी तशद्दुद कर रहा है, भारत ये कर रहा है, भारत ये कर रहा है, भारत बहुत बुरा है, मोदी बुरा है, भारत बुरा है, Indian Army बुरी है, सब बुरे हैं वहां पे। आप बुलाओ, बुलाओ, 3 दिन की मीटिंग रखवाओ आप, सो कॉल्ड आजाद Kashmir जो कि असल में पीओके है, बुलाओ, पूरी दुनिया को बुलाओ, सऊदी अरब का जो आपका क्राउन प्रिंस है आप उनको बुलाओ, जितने भी 57 कंट्रीज हैं, why don't you make arrangements, बुलाओ ना वहां पे। और फंडिंग के लिए आप चाइना से बोलो, चाइना आपको पैसे देगा, खुशी खुशी चाइना पैसे देगा इसके लिए, खुशी खुशी पैसे देगा चाइना। और आप बोलो कि हम ये सो कॉल्ड आजाद Kashmir के अंदर ही मीटिंग करवाना चाहते हैं और हम भारत को एक्सपोज करना चाहते हैं, और भारत ये करता है, भारत बुरे काम करता है, हमारे यहां भारत दहशतगर्दी करवाता है, ये सबका प्रूफ दो वहां पे बुला के, और Kashmir के अंदर प्रूफ दो, आपका सो कॉल्ड आजाद Kashmir है ना, उसके अंदर प्रूफ दो बैठ के जो भारत ने कराया। क्यों नहीं करवा रहे आप, क्यों नहीं करवा रहे? करवाओ ना, हमें भी तो पता लगे कि कितने पानी में हो। दूसरे के घर में क्या खाना पक रहा है उसको देख के जलते रहना बस। मैंने कई बार बोला है, मैं जो हिंदुस्तानी देख रहे हैं ना दोस्त, मैंने उनको कई बार बोला यार पाकिस्तानी ना, आप कहते हो पाकिस्तानी नफरत करते हैं, वो नफरत नुफरत नहीं करते आपसे, वो जलते हैं आपसे, आपकी तरक्की से, आपकी डेमोक्रेसी से, आपकी सड़कों से, आपकी आईआईटी आईआईएम से। आप फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है वर्ल्ड में, उससे थर्ड लार्जेस्ट बनना जा रहे हैं, उसमें आपका जो सैटेलाइट प्रोग्राम है, रॉकेटरी का प्रोग्राम है, उससे जलते हैं। आपके टॉप कंपनीज हैं उसमें आपके सीईओज बने, उससे जलते हैं। आप देखो ना इनके चैनल्स, 24 घंटे यही बात करते हैं कि इंडिया में ये हो गया, इंडिया में 24 घंटे 24/7 पूरे कौम को और कोई काम नहीं, बस ये इंडिया में ये हो गया, इंडिया में ये हो गया है, इंडिया में ये हो गया है, पूरे दिन है है करके निकाल देते हैं।
इंडिया को लेकर इतनी बार है बोलते हैं कि you will find it difficult to believe. पूरे दिन हर चीज में कंपैरिजन, हमारे यहां कार इतने की आती है, इंडिया में वही कार इतने की आती है। ओ यार तुम्हें क्या मतलब इंडिया में वो कार कितने की आती है, तुमने इंडिया के खरीदनी है वो car? You want to buy it in Delhi, how is that possible? तो मैं इनको कहना चाहता हूं पाकिस्तानियों को कि आप करो, आप करो। ओआईसी में तो आप ही के जो आप कहते हैं ना आपके मुसलमान बिरादर हैं, उनको बुलाओ ना यार। इंडिया को छोड़ दो, इंडिया को हटाओ कोने में, आप अपना करो। चाइना से पैसे लो, चाइना आपको दे देगा पचास सौ मिलियन डॉलर। कोई चाइना के लिए बिल्कुल रेजगारी है, चिल्लड़ है, चाइना फेंक के देगा आपको। आप लोग खा मत लेना उसका, फ्लैट मत ले लेना यूके में। शहबाज शरीफ जैसे तुम्हारे भाई ने चोरी करी थी, चोरी मत कर लेना चाइना के पैसे, वो इस्तेमाल करके सारे मुसलमान मुल्कों को बुलाओ सो कॉल्ड आजाद Kashmir में, तब मजा आएगा ना यार। हमारी थाली में देख के जलते रहते हो यार, ये तो पकवान खा रहा है और हमारी थाली खाली है, बस जलते रहना बस तुम लोग हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कई लोग छोड़ के चले गए हैं, उसमें आमिर महमूद कियानी भी हैं, मलिक अमीन असलम भी हैं, महमूद मौलवी भी हैं, आफ्ताब सिद्दीकी भी हैं, ये लोग जा चुके हैं। और इसके अलावा जो लेटेस्ट गए हैं शीरीं मज़ारी हैं, वो चली गई, और फयाज चौहान। शीरीं मज़ारी को तो पांच बार अंदर कर दिया इन लोगों ने, पांच बार अंदर कर दिया शीरीं मज़ारी ने। शीरीं मज़ारी को बहुत, वो उसने बोला कि मैं सियासत भी छोड़ रही हूं और मैं पीटीआई भी छोड़ रही हूं, राइट। और उनकी बेटी भी एक्टिविस्ट है, मैं बेटी का नाम भूल गया, थोड़ी सी वो लेफ्ट रेडिकल टाइप की है बेटी उनकी, बट she speaks sense. मैं शीरीन मज़ारी की बेटी का, she speaks a lot of sense, थोड़ा सा उसके लेफ्ट लीनिंग है, but she speaks sense. Fayyaz Chauhan, Fayyaz Chauhan तो बिल्कुल भाई साहब चोट्टा है सबसे बड़ा। मैं आपको फैयाज चौहान की बात बताता हूं, जो मैंने बोला था ना कि पहले हुआ था ये, अब मैं आपको ये बताता हूं फैयाज चौहान की स्टोरी। ये देखो मैंने निकाला था आज। फैयाज चौहान ने मुझे पहले मेरा ट्वीट देखिए, इसने मुझे धमकी दी, बोला कि Major Gaurav Arya राद एजेंट है। ये आप देखो, सुनो, आप पहले सुनो फिर आता हूं मैं।
चैनल रिपब्लिक, उसमें Major Gaurav Arya जो बदनामे जमाना थर्ड क्लास और घटिया किस्म का एक रिटायर्ड मेजर साबिक डायरेक्टर है रॉ का, जिसके अंग अंग के अंदर जो है वो पाकिस्तान के खिलाफ, रियासत पाकिस्तान के खिलाफ जहर भरा हुआ है और अपनी तरफ से बड़ा तुरम खान बनता है, लेकिन टके आने का वो नहीं है। उसकी मैंने 2015, 16, 17, 18, 4 साल में टीवी चैनल्स इंडिया के बैठ के मैंने उसकी बैंड बजाता रहा हूं, लेकिन पिछले दो साल से जब से मैं मिनिस्टर बना था मैं इनके टॉक शोज में नहीं जाता था, क्योंकि इंडियन रॉ के एजेंडे पे और उनके टकों पे और उनके पैसों पे और उनके इशारों पे चलने वाला 100% इंडियन मीडिया, 100% उनमें रिपब्लिक टीवी जो है वो इंडियन रॉ का अपना टीवी है। मुझे पता है कि जब भी कोई दबंग किस्म का पाकिस्तानी कोई भी पार्टिसिपेंट इनके प्रोग्राम में शरीक होता है, ये इतनी घटिया मीडिया है इनका और इनकी स्टैब्लिशमेंट और इनकी इंडियन रॉ है कि इनके अंदर इतनी जुर्रत नहीं होती कि वो कोई हकायक के ऊपर मबनी कोई बात सुने। वो पाकिस्तान के उस दबंग पार्टिसिपेंट की आवाज, चाहे कोई सहाफी गया हुआ है या कोई पॉलिटिशियन गया है, ये आवाज म्यूट कर देते हैं, बंद कर देते हैं और अपने पार्टिसिपेंट की आवाज खोल के जितना फिर जनाब अपनी गली में कुत्ता भी शेर होता है कि मज़ाक, फिर खूब जनाब बढ़ के मारते हैं। कल इन्होंने अयाज सादिक के बयान के इशू पे एक घंटा मेरी मिन्नतें तरले की उसके कोऑर्डिनेटर ने कि चौहान साहब आप पिछले सवा दो साल से हमें टाइम नहीं दे रहे, काइंडली। मैंने कहा यार मैं एक शर्त पे टाइम दूंगा, एक तो यह है कि मेरे साथ आप ये जो सात आठ दस बंदों का मजमा इकट्ठा कर लेते हैं जो इंडियन चैनल्स का स्टाइल है, मैंने कहा वो नहीं होंगे। वन टू वन अगर Major Gaurav Arya है तो मेरी ख्वाहिश होगी कि वो हो, वन टू वन मेरा और उसका बा, बात होगी। और दूसरी शर्त यह है कि मेरे माइक को बंद नहीं करोगे, म्यूट नहीं करोगे, क्योंकि तुम बुनियादी तौर पे बुजदिल लोग हो। इसी तरह मैंने उसको कहा, मैंने कहा तुम्हारा मीडिया बुनियादी तौर पे, तुम्हारी फौज, तुम्हारी स्टैब्लिशमेंट बुजदिल लोगों के ऊपर मबनी है, तुम्हारे अंदर जुर्रत नहीं है। हालांकि हमारे टीवी चैनल्स के अंदर जब इनके सहाफियों को, सियासतदानों को लिया जाता है, कतन कभी नहीं हुआ कि उनकी आवाज को म्यूट किया जाए, चाहे वो जो कुछ मर्जी बात करें। ये पाकिस्तानी मीडिया की डिस्टिंक्शन है, लेकिन उनके अंदर ये करेज नहीं है। उस
सुन लिया? इसने बोला कि मैंने Major Gaurav Arya को बड़ा लथाड़ा है, ये करा है, बदनाम है जमाना। एक तो यार सीधी सादी हिंदी में क्यों नहीं बोल देते कि बदनाम है, बदनाम है जमाना, मुर्फिके फुरकीन, पता नहीं क्या क्या। यार तुम छोटी बात करा कर यार, हल्की बात करा कर जो सबको समझ में आ जाए। मैंने इसको बोला कि Pakistan minister Fayyazul Hasan Chauhan challenges me to an open debate. इसने चैलेंज करा, आपने सुना ना पूरा ऑडियो। चौहान साहब challenge accepted, someone from Republic will get in touch with you shortly, don't back out, just you and me, let's see what you are made of. और फिर मैंने बोला कि your skin will make good shoes, यानी कि तुम्हारे शरीर के, तुम्हारे बदन की खाल निकाल के मैं अपने लिए जूते बनाऊंगा और उसके जूते अच्छे बनेंगे। ये मेरा ट्वीट है, ये मैंने फयाजुल हसन चौहान को बोला। अच्छा, ये जूते वाला थ्रेड देख के थोड़ा सा हिल गया। अब देखिए ये रिपब्लिक टीवी का आर्टिकल है, ठीक है जी। और ये देखिए, मैंने फयाजुल हसन चौहान को बोला कि भाईजान ऐसा है कि आप और मैं डिबेट करेंगे, पूरा इंडिया और पाकिस्तान देखेगा, ठीक है, पूरा इंडिया और पाकिस्तान वो डिबेट देखेगा। आपको ये शिकायत है ना कि हम वॉल्यूम कम कर देते हैं, वॉल्यूम आपके हाथ में होगा, आप मेरा वॉल्यूम कम कर दो, डजेंट मैटर, वॉल्यूम आपके हाथ में होगा। आपको जैसी डिबेट चलानी है आप डिबेट चलाओ, आप और मैं, पूरा इंडिया पाकिस्तान देखेगा। ये मैंने इसको खुला चैलेंज दिया था, आर्टिकल है, मैं प्रूफ दे रहा हूं आपको। ये भाई भाग गया, ये भाग गया ये वहां से। और इसकी पूरी कॉन्वर्सेशन ये रिपोर्टेड है senior associate editor Sanjay Pathak. Sanjay Pathak को ये बोला पाकिस्तानी मिनिस्टर फैजुल हसन चौहान ने कि यार मैंने तो बोला ही नहीं था कि Gaurav Arya के साथ डिबेट करनी है, जबकि आप खुद सुन रहे हैं उसने क्या बोला अभी, आपने सुना ना ऑडियो। अब फिर ये कहता है कि हमने तो कभी बोला ही नहीं गौरव, अब बीजेपी के मंत्री से कराओ, Gaurav Arya से डिबेट नहीं करेंगे। क्यों नहीं करोगे Gaurav Arya से यार, क्यों नहीं करोगे? अच्छा ये देखो, अब दोस्तों फयाजुल हसन चौहान की आखिरी खबर, ये वो लोग हैं जिन्होंने पीटीआई छोड़ी है। फयाजुल हसन चौहान को मैंने खुला चैलेंज दे दिया कि तुम करना चाहते हो ना मेरे साथ, मैं एक्सेप्ट करता हूं चैलेंज। और मैंने ये भी बोला, ठीक है, कि तुम्हें बड़ा शौक है ना शेर का शिकार करने का, मैं तैयार हूं, आ जाओ, तुम बहुत बड़े तीस मार खान बनते हो, आ जाओ। तो मैंने बोल दिया इसको, इसको रिपब्लिक की तरफ से एक बंदे ने बोल भी दिया कि मेजर का खुला चैलेंज है, आ जाओ, कब करना है समय बताओ सर, आप बताओ कि मैं इस समय करूंगा और सारा कंट्रोल आपके हाथ में होगा, वॉल्यूम शॉल्यूम जो करना है आपको, ड्रामा तमाशा सब कुछ, ठीक है। ये बंदा भाग गया। पाकिस्तान की सरकार इतनी शर्मसार हुई, इतनी उनको शर्म आई इस बंदे पे, इसको नौकरी से निकाल दिया। मैं आपको बताता हूं, ये देखो, इसको लगाई जरा एडिटर साहब, लगाई जरा स्क्रीन पे। हाँ, Fayyazul Hasan Chauhan removed as information minister of Punjab province. कुछ ही दिनों के बाद जब मैंने इसको चैलेंज दिया था और ये भाग गया वहां से, फिर इसको हटा दिया कि तुमने क्यों ऐसा करा और तुम जाते वहां पे, इतने बड़े मर्द के बच्चे तो बोलते सबके सामने, क्योंकि मैंने बोल दिया कि आप, आपकी शर्तों पे करूंगा मैं डिबेट, आपकी शर्त पे, जो आप बोलोगे, आप जो बोलोगे मुझे मंजूर है, जैसा बोलोगे मुझे मंजूर है, आ जाओ सामने एक बार। ये भाग गया, ठीक है, क्योंकि ये फितरत है, ये सबसे पहले ये लोग सरेंडर करते हैं सबसे पहले। और लंबी लंबी बातें, बातों में कोई आपको कंजूसी नहीं दिखेगी, अरे हम लाल किले पे सब परचम लहराएंगे, हम गजवाए हिंद करेंगे, हिंदुओं को मार देंगे, ये सब डायलॉग बाजी। और आप इनसे बोले जरा बैठ के बात तो करते हैं, भाग गया भाई, इसको नौकरी से निकाल दिया वहां से। तो आपका दोस्त है ना मेजर, ये सिर्फ खाना नहीं खाता, ये पाकिस्तानी मंत्री भी खाता है ये, राइट? <laughs> ओके, अब आते हैं हम अगले न्यूज आइटम पे दोस्तों। Imran Khan ने यह बोला है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लीडर छोड़कर गए हैं ये फोर्स्ड डाइवोर्स है, यानी कि जानबूझ के एजेंसीज उनके पीछे, हो भी सकता है, ऐ-, ऐसी बात नहीं है, ये हो भी सकता है कि Imran Khan ने बोला हो कि भाई, या फिर, अ, आर्मी ने बोला हो कि तुम छोड़ो, क्योंकि अब आर्मी ना इसके पीछे पड़ गई। मैं आपको बताता हूं, मैं कई पाकिस्तानियों से बात कर चुका हूं, ठीक है, सात आठ पाकिस्तानियों से बात कर चुका हूं जो कि, अ, यूट्यूब भी चलाते हैं, टीवी पर भी आते हैं, उनसे मैं बात कर चुका हूं। असली में Imran Khan ने क्या गलती कर दी?
असल में क्या गलती कर दी Imran Khan ने, और जो सबसे बड़ी इसने हिमाकत कर दी, लोगों को यह बुरा नहीं, वो फौज को बुरा लगा होगा, पाकिस्तानी आवाम को यह बुरा नहीं लगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले कोर कमांडर के घर में घुस गए, यहां घुस गए, वहां घुस गए, ये ठीक है, बुरा इन द सेंस कि ठीक है बुरा लगा, लेकिन इतना बड़ा मसला नहीं था, राइट। पाकिस्तानी आवाम के लिए, पाकिस्तानी कौम के लिए यह बड़ा मसला हो गया कि जो पाकिस्तानी फौज के शहीद थे ना, उनकी बेइज्जती करी उन्होंने, और वो ऐसा गुनाह है जिसकी माफी नहीं है। दोस्तों, मैंने कई पाकिस्तानियों से बात करी इस मामले में, and they are educated people, highly qualified people, और उन लोगों ने मुझे बताया कि मेजर साहब हमें भी कोई फर्क नहीं पड़ता यार, कोर कमांडर के घर जाए, चीफ के घर जाए, जिसके भी घर जाए, आपने जो हमारे शहीद थे, जिन्होंने हमारे मुल्क के लिए जान दी है, आपने उनकी बेइज्जती कैसे कर दी? ये लोगों ने दिल पे ले लिया और इससे पाकिस्तानी फौज को अपर हैंड मिल गया। और Imran Khan की सबसे, Imran Khan अपने आप को एक्चुअली क्या है, खुदा समझता है। इसको बहुत बड़ी मेंटल प्रॉब्लम है, ये अपने आप को खुदा समझता है। ये कहता है कि मैं किसी कानून के अंडर नहीं आ सकता, मैं Imran Khan हूं। इसके साथ ये बड़ी प्रॉब्लम है। He is not willing to, ये पार्लियामेंट से ऊपर है, ये Supreme Court से ऊपर है, ये प्रेसिडेंट के ऊपर है, ये आर्मी के ऊपर, ये सब के ऊपर है। ये खुदा है, ये खुदा है। सारे पाकिस्तानी बनीगाला की ओर देख के, जमान पार्क की ओर देख के सजदा करेंगे कल से। ये चाहता है ये। He has got a god complex. इसके बड़े दिमाग में गॉड कॉम्प्लेक्स है Imran Khan के, और उसको समझ में नहीं आता कि ऐसी जो ह्यूब्रिस होती है ना, इसका अंत बुरा ही होता है। अब लोग, पाकिस्तानी फौज क्या कर रही है, सबको धीरे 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 कटा रही है। एक एक करके लोग पार्टी छोड़ रहे हैं, एक एक करके पार्टी छोड़ रहे हैं। मैं आपको बता रहा हूं, वो दिन दूर नहीं है, वो दिन दूर नहीं है जब डब्बू जी हाथ खड़ा कर देंगे, चौधरी फवाद, राइट, और शाह महमूद कुरैशी, वो किसी दिन हाथ खड़ा कर देगा। मैं आपको बता रहा हूं, आप मेरी बात आज नोट कर लीजिए। इन सबको पाकिस्तानी फौज ने बोल देना, भाई तुम्हारे ऊपर मुकदमा चलेगा, दस पंद्रह साल जेल में सड़ोगे, फौजी जेलों में, बाकी तुम्हारी मर्जी है। अगर तुम्हें अभी भी Imran Khan बहुत प्यारा लग रहा है ना, तो तुम करो, तुम कर लो, करके दिखाओ तुम। आज नहीं तो कल, नहीं तो परसों, नहीं तो एक हफ्ते के बाद ये लोग टूटेंगे हंड्रेड एंड टेन परसेंट, क्योंकि ये लोग आइडियोलॉजिकल लोग हैं ही नहीं यार, ये लोग आइडियोलॉजिकल लोग हैं नहीं। मैंने आपको क्या बताया था, यही बात तो मैं आपको बता रहा हूं इतने दिनों से। ये क्यों टूटेंगे? ये इसलिए टूटेंगे क्योंकि Imran Khan ने ये सब बिन पैंदी के लोटे हैं, जो बैगन है ना, उन लोगों को इकट्ठा कर रखा है Imran Khan ने। जो Imran Khan का बाईस तेईस साल का स्ट्रगल था, स्ट्रगल में जो Imran Khan के साथ रहा था, जो Imran Khan की फिलॉसफी को या उसके जो आइडियल्स को बिलीव करता था उसमें, वो लोग हैं कहां पे? Where are those people? ये डब्बू वब्बू तो, ये डब्बू आपको पता है पांच पार्टियां छोड़कर आया यार। काफ लीग तो दो बार छोड़ी है डब्बू ने। जो मुस्लिम लीग है ना, पाकिस्तान मुस्लिम लीग, एक तो नून है जो कि नवाज की पार्टी है, एक काफ लीग है जो उसी में से बनी थी। काफ लीग को दो बार छोड़ चुका है।
ऐसा कोई घाट नहीं है जिससे डब्बू ने पानी ना पिया हो। फिर डब्बू पहुंचा पीटीआई, डब्बू पीटीआई फिर छोड़ेगा ये, क्योंकि इसका ट्रैक रिकॉर्ड ऐसा है। शाह महमूद कुरैशी नून लीग में था, ठीक है जी, फिर वहां से पीटीआई चला गया, सॉरी माफ कीजिएगा, वहां से पीपीपी चला गया, पीपल्स पार्टी, पीपल्स पार्टी छोड़ के फिर यहां पे आया। यार एक आध पार्टी आप समझ में आती है, सबके लिए समझ में आती है यार। इंडिया में भी लोग हैं जिनको नहीं पसंद आता छोड़ के किसी और पार्टी में चले जाते हैं, that's all right, that's okay. पर कोई ये नहीं कह सकता जी मैंने पांच बार गलती कर दी। अगर आप पांच बार गलती करते हो इसका मतलब आपके खून में प्रॉब्लम है, आपको वफादारी से प्रॉब्लम है, या आप बहुत बड़े बेवकूफ हो। इधर you are an opportunist और you are a fool, या तो आप अपॉर्चुनिस्ट हो या फूल हो, ठीक है। तो ये हो रहा है और मुझे लगता है कि बहुत जल्दी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और लोग हैं उनको भी ये खत्म करवा देंगे, ठीक है, वहां से हटा देंगे सीन से, वरना जेल, शीरीं मजारी को पांच बार जेल में डाला, टूट गई, कहती मैं सियासत छोड़ रही हूं। शीरीं मजारी कहती मैं सियासत छोड़ रही हूं, कहती मेरी मां बुजुर्ग है, मुझे अपनी बेटी का ध्यान रखना है। यानी कि आज से एक महीना पहले शीरीं मजारी की मां बुजुर्ग नहीं थी, अचानक ओवरनाइट उसकी मां बुजुर्ग हो गई। लेकिन एक बात मैं मानता हूं, शीरीं मजारी इज्जत से गई है, this I have respect for the lady, वो इज्जत से गई है। फयाजुल हसन चौहान ने पूरा फायदा उठाया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये पंजाब गवर्नमेंट में ये he was this thing also right, ये वहां पे मंत्री भी था, ही वॉज मिनिस्टर ऑल्सो। लेकिन जब ये गया ना, जब ये गया पीटीआई छोड़ के, इसका मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी, यार बड़ा छिछोरा किस्म का आदमी यार, और मेरी गलती, मैंने क्यों डिबेट के लिए हाँ बोल दिया इस बंदे के लिए, मुझे कभी नहीं करना चाहिए था, रिस्पॉन्ड नहीं करना चाहिए था। जिस बंदे ने इसको खड़ा करा, जिस बंदे ने इसको फेम दिया, जिस बंदे ने सब कुछ दिया, ये Imran Khan की चुगलियां कर रहा है प्रेस के सामने, Imran Khan की चुगलियां कर रहा है कि Imran Khan ने मुझे बनी गाला में मेरी एंट्री बंद करवा दी, जमान पार्क में मेरी एंट्री बंद करवा दी, जूम मीटिंग में मुझे बोलने नहीं देता। यार ये कोई बात होती है कहने वाली? Have some shame यार, कुछ तो लॉयल्टी। इससे लाख गुना अच्छा शीरीं मजारी है कि जिसने कुछ नहीं बोला। शीरीं मजारी को भी मैं, मैं ऐसा समझता हूं, ये मेर, मेरा मानना है ना, I think like that, कि हो सकता है कि शीरीं मजारी को भी कोई शिकायतें हों Imran Khan से, हो सकती हैं, लेकिन that lady had grace और has grace in the present tense, she has grace, she she has that level of sophistication. ठीक है, छोड़ दिया, छोड़ दिया, ये तो छीछा लेदर करके गया ये फैजुल हसन चौहान, मुझे जूम मीटिंग में नहीं बोलने दिया, ये बोलने वाली चीज़ है। ओ भाई तुमने ये तुम अरेस्ट होने के बाद तुम्हारी जूम मीटिंग की याद आई, जब तुम्हारा सॉफ्टवेयर अपडेट कराए, जब तुम उल्टा लटका के मरा होगा, दनादन मस्त कलंदर करा होगा तुम्हारा, तब तुम्हें याद आया कि तुम्हें जूम मीटिंग में नहीं बोलना चाह रहे थे, और कह रहा काफी काफी टाइम से ये हो रहा है मेरे साथ, और तुम्हारे साथ काफी टाइम से हो रहा है, तब तुमने क्यों नहीं छोड़ी?
तो मैं कह रहा हूं Imran Khan साहब, जो आपके साथ आइडियोलॉजिकल जो नजरियाती लोग थे आपको उन्होंने निकाल दिया, आप ऐसे चोर उचक्के अपने साथ ले आए। और जैसे ही हल्का सा टेम्परेचर बढ़ा, नजरियाती लोग होते ना अभी तक आपके सामने खड़े होते, गोली लग जाती खड़े होते, क्योंकि वो आइडियोलॉजी के थे। आपने अली बाबा चालीस चोर आपने ऐसे इकट्ठा कर लिए, तो भागना ही था उन लोगों ने, तो भाग गए वो लोग, ठीक है, एक्सेप्ट फॉर शीरीन मजारी, जो कि मैं कहता हूँ genuine case, my respect, I disagree with her but I respect her, ठीक है। पर ये फैजुल हसन चौहान टाइप के ना, ये छोटे भैया नेता नहीं होते, he is like that only. तो दोस्तों I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आए तो उस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।
वाह, मज़ा आ गया। पूरी वीडियो मैंने बड़े आराम से बड़ी शांति से सुनी, क्योंकि एक एक पॉइंट सुन के ना बहुत मज़ा आया मुझे। और ख़ास तौर पे जो स्टार्टिंग में इन्होंने बात की क्रिकेट की, तो क्रिकेट में सेठी साहब की, उनके जो नजम सेठी साहब हैं उनकी पीछे एक इंटरव्यू इंडियन किसी स्पोर्ट्स चैनल ने की थी, तो उसमें वो बहुत धमकियां लगा रहे थे कि अगर इंडिया नहीं आएगा तो हम भी नहीं आएंगे, ये वो बहुत सारी चीज़ें वो कर रहे थे कि हम थ्री कंट्रीज़ की जो है वो सीरीज़ करवा लेंगे अगर एशिया कप नहीं होता है इंडिया की वजह से, और बाकी सारी चीज़ें। लेकिन अभी ऑफिशियली आईसीसीआई को कंफर्म कर दिया है इन्होंने कि पाकिस्तान जो है वो इंडिया में वर्ल्ड कप खेलने आएगा, क्योंकि आ, पहले तो ये कह रहे थे कि अगर इंडिया नहीं आता या इंडिया ट्रबल मेक करता है एशिया कप के लिए तो पाकिस्तान जो है वो बॉयकॉट कर सकता है वर्ल्ड कप का। लेकिन बात वहीं पे आती है कि आईसीसी से, और सिंस वो इंटरनेशनल टूर्नामेंट है, आईसीसी का टूर्नामेंट है, वहाँ से पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को भी का, काफ़ी पैसा जाता है, तो ऑफिशियली एज सच मना करना नहीं चाहेगा पीसीबी, क्योंकि फाइनेंसेस और इकोनॉमी जुड़ी हुई है बोर्ड की उसके साथ। तो ये अच्छा स्टेटमेंट है, I think India के लिए तो काफ़ी अच्छा स्टेटमेंट है। इंडिया में वर्ल्ड कप हो, आ, होगा तो उसमें कोई भी कंट्री जो आईसीसी का मेंबर है अगर वो स्पॉइलर का रोल प्ले करे तो वो प्रॉब्लम इंडिया को ही होगी। आ, लेकिन अगर अगर पाकिस्तान ने भी कंफर्म कर दिया है, बाकी सारे कंट्रीज भी इंडिया में आते हैं खेलने के लिए, तो it will be a wonderful World Cup to watch. और जो बाकी इकोनॉमिक एक्टिविटी है उसके साथ मीडिया राइट्स की हो गई या लोकल बाकी इकोनॉमिक एक्टिविटी है वो भी होती रहेगी, टूरिज़्म भी होता रहेगा, क्योंकि बहुत सी दुनिया क्रिकेट में क्रिकेट को देखने के लिए यूके, यूएसए, कनाडा से जो लोग यहाँ पे क्रिकेट लवर्स हैं वो भी जाते हैं मैचेस देखने, तो वो इंडिया अपना ट्रिप भी बना लेंगे उस टाइम पे और मैचेस भी देख लेंगे। तो this is a very interesting unfold जो कि सुन के मज़ा आ गया। और दूसरी बात इन्होंने की G20 मीट की, तो फाइनली Kashmir में जो है वो टूरिज़्म का G20 मीट हो ही गया और majority of the countries, winning winning majority of the countries जिसको कहते हैं, जिन कंट्रीज़ ने अटेंड नहीं किया उससे कम से कम तीन गुना ज़्यादा कंट्रीज़ ने अटेंड किया है, तो that's a very big thing. और It's a success for India. और इंडिया ने पहले से ही कहा था कि इंडिया अपनी टेरिटरी में अगर G20 समिट करवाना है तो कहीं भी करवा सकता है। It does not matter कि वो Kashmir में करवा रहे हैं, केरला में करवा रहे हैं, अरुणाचल में करवा रहे हैं, it's India's territory और इंडिया कहीं भी करवा सकता है। और करवा के इंडिया ने दिखा दिया कि मेजॉरिटी ऑफ द कंट्रीज़ वहाँ पे अटेंड भी किए और उनको फुल प्रूफ जो है वो सिक्योरिटी दे के अच्छे से ये समिट हुआ भी। और काफ़ी कश्मीरी वीलॉगर्स का मैंने वीलॉग्स वगैरह भी देखे तो उन्होंने भी काफ़ी अच्छा जो है वो इसको अप्रिशिएट किया था इस स्टेप को। और जो उन एक महीने के अंदर पीछे वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर थोड़ा थोड़ा जल्दी उनको बिल्ड करना पड़ा। उनकी क्वेश्चन यही थे कि ये कंटिन्यू होता रहे काम ताकि सिर्फ बड़ी बड़ी मीटिंग्स के लिए वेट ना करना पड़े, जो रेगुलर इंफ्रास्ट्रक्चर के काम है वो होते रहने चाहिए। तो that's a that's a good insight. और इसके अलावा मैंने एक वीडियो भी देखी थी जिसमें वो डल लेक में जो है वो मार्कोस कमांडोज जो है वो अपनी ड्यूटी कर रहे थे। अब मुझे आइडिया नहीं है कि वो वीडियो अभी रिसेंट है या वो कोई पुरानी वीडियो है, लेकिन मैं वो वीडियो देखी थी जो शिप में जा रहे थे। It was a very interesting video, मज़ा आ गया। डल लेक में जाने का आ, मन तो है, मैं कभी Srinagar आ, आ, गया नहीं ना Kashmir घूमने गया, बट एनीवे जैसे जैसे चीज़ें नॉर्मलाइज होती जाती हैं, जब भी हम इंडिया का ट्रिप बनाएंगे तो कोशिश करेंगे। देखने वाली बहुत सी चीज़ें हैं। अभी आ, कुछ देर पहले मैं राजस्थान से फैसिनेट हुआ था कि राजस्थान में बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं देखने के लिए। फिर साउथ इंडिया में बहुत से टेम्पल्स हैं देखने वाले, उड़ीसा में जाने का मन है, और बाकी नॉर्थ ईस्ट थोड़ा सा घुमा हुआ है, ज़्यादा नहीं, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट में हम आई I T Guwahati में पढ़े हैं तो वहाँ पे थोड़ा सा घूमने का मौका मिल गया। उसके अलावा बाकी इंडिया भी अनएक्सप्लोर्ड है, तो we would love to go and visit as many places as possible, जितनी भी शॉर्ट हमारी विजिट होगी उसमें। और तीसरा इन्होंने बात की, चैलेंज दिया पाकिस्तान को एक कि ओआईसी की मीटिंग या किसी और की मीटिंग जो है वो आप पाकिस्तान ऑक्यूपाइड Kashmir में करवा के देखिए। I think that's a very good thing, क्योंकि जब इंडिया जो है वो G20 समिट की मीटिंग करवा रहा था तो उसी समय पे पाकिस्तान ऑक्यूपाइड Kashmir में वो उनका जो बिलावल भुट्टो है वो जाके भाषण दे के आया वहाँ पे। बट असली बात तो ये है, असली चैलेंज तो मेजर साहब ने दिया है उसको कि तुम तुम्हारे अकेले से भाषण देने से कुछ नहीं होगा, वो तो एरिया एनीवेज अंडर आपके कंट्रोल में है, वहाँ पे आप तब आपकी बात मानी जाएगी कि रियली आप कुछ कर रहे हैं जब आप वहाँ पे G20 क्या राइवल कोई जो ग्रुप है, राइवल नहीं कह सकते बट G20 के मुकाबले का कुछ ऐसा इवेंट करवा के देखिए जहाँ पे दुनिया के बाकी लोग जो लोग हैं वो आए और अपना रिप्रेजेंटेशन दे। और इन्होंने सही पॉइंट आउट किया कि चाइना तो पाकिस्तान का जो है क्लोज फ्रेंड एलाई है, तो चाइना तो आएगा ही हाँ आएगा। उसके अलावा जो बाकी कंट्रीज़ जिन्होंने चाहे G20 समिट को इंडिया में ही बॉयकॉट क्यों ना किया हो, उनको बुला के या बाकी लोगों को बुला के ओआईसी या इस तरीके के जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं इनके जिनका पाकिस्तान पार्ट है उनको बुला के आप वहाँ पे समिट क्यों नहीं करते। तो this would be an interesting thing to see, क्योंकि बहुत सारे पाकिस्तानी यूट्यूबर्स और पाकिस्तानी लोग जो हैं वो इंडिया इंडियन पैनलिस्ट को अपने चैनल के ऊपर बुला के ये क्वेश्चन पूछते हैं कि अगर G20 समिट इतना अच्छे से हो रहा है और सब लोग खुश हैं तो वहाँ पे इतनी सिक्योरिटी क्यों है। तो ये चीज़ें इंडियन पैनलिस्ट बेचारे सफाई सफाई देते रहते हैं कि वो सिक्योरिटी इसलिए है क्योंकि वहाँ पे पीस और स्टेबिलिटी को मेंटेन करना है, जो इंडिया इन्वेस्टमेंट्स कर रहा है, जो इतने लोगों को लेके आ रहा है, उनको जो है वो अच्छा इन्वायरमेंट देना है काम करने के लिए। इंडियन पैनलिस्ट यही एक्सप्लेन करते रहते हैं, बट मुझे लगता है इसका कोई आउटकम नहीं है। इंडियन पैनलिस्ट को डायरेक्टली ये कहना चाहिए कि आप, हमने करवा लिया, हमने जिस भी तरीके से करवाया करवा लिया, हमें सिक्योरिटी की ज़रूरत थी इसलिए करवा लिया, आप अपने इलाके में करवा के दिखाओ जो वहाँ पे जहाँ पे आपका कब्जा है। तो it would be an interesting thing to see कि फ्यूचर में वो ये चैलेंज एक्सेप्ट करते हैं या सिर्फ अपना भाषण ही देते हैं और भाषण में जाके वहाँ पता नहीं यौम में ये यौम में ये <laughs> अलग अलग तरह के दिन ही मनाते रहते हैं, उसके अलावा उसके बाद की कोई आउटकम नहीं है। और पहले इन्होंने जब अगस्त 19 का जो हुआ था 370 और 35 ए का रिमूवल, उसके बाद बहुत ही फ़नी एक स्टेप लिया था कि हम जो है बाहर खड़े होके प्रोटेस्ट करेंगे इंडिया के खिलाफ। तो उन सब लोगों को बाहर बुला लिया और धूप में खड़े होकर लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं और अपना टाइम ख़राब कर रहे हैं, उससे कोई फ़र्क इंडिया को नहीं पड़ा। उसके बाद इन्होंने साथ में ये बिजनेस एंड ट्रेड रिलेशंस ख़त्म करने की भी कोशिश जो है वो ऐलान कर दिया। अब उससे अब तक जो है वो वापस रिवर्सल पाकिस्तान की पॉलिसी नहीं हुई और इंडिया इंडिया भी बिल्कुल जो है अपना स्टैंड चेंज नहीं कर रहा। तो I think they it's an it's a road to nowhere, अभी तो uh, ऐसा ही लग रहा है। तो uh, मुझे लगता नहीं है कि इंडियन पैनलिस्ट को वहाँ पे जाके सफाई भी देनी चाहिए, बल्कि ऐसे इंटरेस्टिंग चैलेंजेस छोटे छोटे सोच के लेके जाने चाहिए जिससे पाकिस्तान को जो है वो uh, लोगों को एटलीस्ट थॉट प्रोसेस के लिए तो टीज़ किया जाए कि आप आप सोचो तो सही आपके लीडर्स क्या कर रहे हैं। अगर आपके लीडर्स वहाँ पे जाके सिर्फ लिप सर्विस कर रहे हैं, सिर्फ अपना भाषण दे रहे हैं, तो उससे तो कोई चीज़ें चेंज नहीं होंगी। आप अपने लीडर्स को बोलो कि वहाँ पे वैसा ही इंडिया जैसा ही जो इवेंट है वैसा करवा के दिखाए, तो देन कुछ जो है उनकी बात में दम होगा। अदरवाइज इट्स जस्ट ब्लैबरिंग और ये सिर्फ फॉल्स टॉक है, फॉल्स होप्स हैं। Anyway that's up to them to decide. अब ये भी बात हमने देखी है कि बहुत सारे पाकिस्तानी यूट्यूबर्स और बहुत सारी वीडियोस हैं जिसमें इंडिया पाकिस्तान के साथ कंपैरिजन करता है, वो चाहे Indian economy versus Pakistan economy हो, Indian infrastructure versus Pakistan infrastructure हो, कोई चीज़ कोई जगह दिखा देंगे या फिर को, कोई क्वेश्चन पूछ लेंगे कि जैसे अभी रिसेंटली साना अमजद वैसी वीडियोस करती हैं, although I I really appreciate her, लेकिन फिर भी आ, वो वीडियोस बहुत सारी ऐसी होती हैं कि इंडिया ने G20 करा दिया आ, और आ, उसके आ, बदले में पाकिस्तान में जहाँ वो उनका फॉरेन मिनिस्टर सिर्फ पाकिस्तान ऑक्यूपाइड Kashmir में जाके बोल रहा है, तो लोगों का ओपिनियन लेते हैं इसके ऊपर। लेकिन इन सब चीज़ों की आउटकम कोई नहीं आती, आउटकम ज़ीरो है इन सब चीज़ों की, क्योंकि जो मेजोरिटी लोग हैं वो अपना व्यू पॉइंट वही रखते हैं इंडिया के बारे में जो उनका उस इंटरव्यू के पहले होता है। जब आप काउंटर फैक्ट्स उनको देते हैं, काउंटर चीज़ें उनको समझाते हैं कि नहीं ऐसा नहीं है, वहाँ पे जो है वो लोग इस तरीके से रहते हैं विद इन इंडिया, तो उनको वो विश्वास नहीं होता और ये उस जर्नलिस्ट को या उस पैनलिस्ट को ही डिस्क्रेडिट करना शुरू कर देते हैं। तो that's the problem with the thought process कि अल्टरनेटिव रियलिटी, जो रियलिटी या जो बात आपके व्यू पॉइंट के साथ मैच नहीं खाती, आप उसको आउटराइटली रिजेक्ट कर देते हो। तो ये आ, पाकिस्तानी सोसाइटी में है और बहुत हैवीली है, और इसका बहुत आ, जो सिंपल रीज़न है वो उनका एजुकेशन सिस्टम ही है, क्योंकि एजुकेशन सिस्टम में आके आप एक पर्टिकुलर रिलीजन और एक पर्टिकुलर जगह के लोगों के बारे में एक बहुत ही गलत जो है वो आ, पढ़ा रहे हो और वो फिर थॉट प्रोसेस वैसा ही डेवलप होता है और over the years and years years of effort वो आप उनके जो वो न्यूरोनल स्ट्रक्चर्स हैं उनको बहुत स्ट्रेंथन कर देते हो और वो उसी तरीके से सोचते हैं, just one line of thought. फिर वो काउंटर आर्ग्यूमेंट को भी अब्जॉर्ब नहीं कर पाते और एक्चुअली उनको लगता है कि ये हमारे फंडामेंटल बिलीफ्स को चैलेंज कर रहा है। तो this is strange, they have to work on their educational system to get out of this mess, mental mess. I am not talking about economic, political और अदर मैसेज। अब बात करते हैं शिरीन मज़ारी की। ये मुझे याद है ये इनकी मिनिस्टर ऑफ ह्यूमन रिसोर्सेज होती थी। इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग कि उन्होंने अपनी minister, ex minister of human resources को जो है वो फोर्स कर दिया आ, अपना पार्टी से जो है इस्तीफ़ा देने के लिए और पॉलिटिक्स को छोड़ने के लिए, क्योंकि ये यही मिनिस्टर जो है ये कोलंबिया से पीएचडी है पॉलिटिकल साइंस में, कोलंबिया यूनिवर्सिटी से, और काफ़ी पढ़ी लिखी हैं और पाकिस्तान में Imran Khan की सरकार में ये ह्यूमन राइट्स मिनिस्टर थी, तब ये इंडिया के बारे में बहुत बोलती थी और पाकिस्तान और जो है इंडिया में Kashmir के लेके बाकी सारे और इंडिया के इंटरनल इंटरनल मुद्दों के बारे में ये ह्यूमन राइट्स के ऊपर जो है वो बहुत अपनी वॉइस उठाती थी। अब इनके बारे में वॉइस इनका जो एक्स पार्टी लीडर है Imran Khan वो उठा रहा है कि शिरीन मज़ारी के जो है ह्यूमन राइट्स उनको वायलेट किया गया है और उनको फोर्स किया गया है अपने पार्टी से रिज़ाइन करने के लिए और पॉलिटिक्स छोड़ने के लिए। और इस फोर्स करने का तरीका ये है कि उनको कोर्ट्स के ऑर्डर के बावजूद जो है वो बार बार अरेस्ट किया गया। तो this is very interesting, and ex human rights ministers human rights have been pushed back by Pakistan current administration. तो ये एक इंटरेस्टिंग टेक है। मुझे uh, उस समय भी काफ़ी uh, मैंने इनकी स्पीचेस देखी थी जिसमें ये इंडिया को बहुत ज़्यादा टाउंट करती थी। मेजर साहब ने तो कहा कि इनको इनके शिरीन मज़ारी के ऊपर तरस आया, बट मुझे लगता है कि she got what she deserve, कि उन्होंने पहले जो है वो दूसरे कंट्री के ऊपर जो है वो टॉन्ट्स मारे, अब उनको उनके कंट्री में ही जो उनके ह्यूमन राइट्स वायलेट हो रहे हैं उसके बारे में भी उनको आवाज़ उठानी चाहिए। लेकिन अब आवाज़ उठाने की बजाय वो रिज़ाइन करके वहाँ से निकल गई हैं अपनी पीसफुल लाइफ से जीने के लिए। और इसके अलावा जो इन्होंने दूसरे बंदे का नाम लिया फयाज हसन चौहान, वो तो अब क्या कह सकते हैं उस करेक्टर को जो पहले चैलेंज देता है, पहले बढ़ के मारता है, फिर भाग जाता है कि भाई मैं तो डिबेट करूंगा ही नहीं, मैंने तो ऐसा बोला ही नहीं, और उसके बाद उसको जो है वो मिनिस्ट्री से भी निकाल दिया जाता है। That's a funny funny character. लेकिन ऐसे जो है वो करेक्टर आपको मौला जट टाइप पंज, जो पाकिस्तानी पंजाब है वहाँ पे बहुत मिल जाएंगे, जो ऊपर ऊपर से जो है वो बढ़ के बहुत मारते हैं और बाद में बीच में से कुछ निकलता नहीं है। चाहे वो आप इंटेलेक्चुअल के मामले में देख लीजिए, चाहे वो आप किसी किसी भी और कम्पिटिटिव स्पोर्ट्स के मामले में देख लीजिए। ये Imran Khan भी इसके बारे में भी ये फेमस है कि ये ये क्रिकेट खेलता होता था इंडिया के खिलाफ, तो ये कहता था कि जिहाद खेलने निकला है और गज़वा हिंद, ये सब चीज़ इसकी मैंटेलिटी थी। तो इसी तरीके से वो वो मेंटेलिटी में ऐसी चीज़ें घुसी हुई हैं कि हम जो है वो हरा देंगे। मिलिटरीली भी कहते हैं कि I think दस दस जो है वो आर्म्ड पाकिस्तानी फ़ौजी जो है वो सॉरी दस इंडियन फ़ौजी के बराबर उनका एक जो है वो फ़ौजी है, मतलब ऐसी कुछ बात है। तो ये जो जिसको कहते हैं ना सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स और अपनी दुनिया में रहना और अपने आप को बहुत जो ऊपर समझना, उसके बाद धम से जो नीचे गिरना और बिल्कुल ही सब कुछ ख़त्म हो जाना, ये हमें बहुत बार पाकिस्तानी डिस्कोर्स में देखने को मिला है। और फयाज़ हसन चौहान का भी वही केस है कि पहले चौड़ चौड़ में, पंजाबी में बोलते हैं ये चौड़ चौड़ मतलब जिसको कहते हैं अकड़ में या ईगो में, तो उसमें जो है वो चैलेंज कर दिया और उसके बाद वो भाग गया और अपनी जो है जॉब से भी छुटकारा उसको मिल गया इसकी वजह से, क्योंकि इतनी बड़ी स्टेटमेंट आपने दे दी नेशनल टीवी के ऊपर और उसको इंटरनेशनल ऑडियंस भी देख रही है और उसके बाद आप भाग जाएं तो that's really bad, that's really bad. और ये भी बात बड़ी अजीब है कि जब तक पार्टी में ये Imran Khan के साथ था तब तक तो इसने ये बताया नहीं कि इसके साथ कैसा जो है वो अनफेयर बिहेवियर होता है। अब जैसे इसका सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ, ये टर्म मुझे बहुत अच्छी लगती है सॉफ्टवेयर अपडेट, ये पाकिस्तानी कॉन्टेक्स्ट में पाकिस्तानी लोग ही बोलते हैं कि जब आर्मी के मुताबिक कोई नहीं चलता तो उनको पकड़ के उनका सॉफ्टवेयर अपडेट किया जाता है, which means torture किया जाता है उनको, जो है ज़बरदस्ती जो चीज़ आर्मी ने मनवानी होती है वो मनवाई जाती है। तो इन, इसका भी सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ है। उसके बाद ये Imran Khan की भी पोल खोल रहा है या क्या बोल रहा है अब ये तो उसी को पता है, बट एनी वे ये बंदा बिल्कुल भी ट्रस्टवर्दी नहीं है। और इस आ, पाकिस्तान जो Imran Khan की पार्टी है उसमें बहुत से लोटे पॉलिटिशियंस हैं। लोटा होता है ना जो जिसमें पानी लेके जाते हैं, तो वो लोटा पॉलिटिशियंस कभी इस पार्टी में कभी उस पार्टी में, और इन्होंने राइटली एग्जांपल दे के पीर साहब की एग्जांपल दी जो इनके एक्स फॉरेन मिनिस्टर हैं, और बाकी लोगों को भी एग्जांपल दी। और इनका एक मिनिस्टर जो शीदा टल्ली है वो तो हर रिजीम में जो है वो मिनिस्ट्री लेता है, वो इसीलिए ले पाता है क्योंकि वो बिल्कुल इस्टेब्लिशमेंट का बंदा है और उसको मिनिस्टर बनाना है, वो किसी भी पार्टी is irrelevant, तो वो हर कैबिनेट में जो है वो मिनिस्टर होता है। तो ऐसे लोग अगर आप लेंगे तो मेजर साहब वाज राइट कि अगर आपके पास आइडियोलॉजिकल लोग ही नहीं हैं, सिर्फ और सिर्फ आपके पास पॉलिटिकल फिगर्स हैं जो आ, कि पाकिस्तान में कैसे बनती हैं हम सबको पता है, तो उनको लेके अगर आप पार्टी बनाओगे तो एंड ऑफ the day वो आपको छोड़ के जाएंगे ही, जब उनके जो जो उनके प्राइमरी सपोर्टर्स हैं उनके इंटरेस्ट आपसे ख़त्म हो जाएंगे तो वो उन लोगों अब उन पॉलिटिकल लीडर्स को भी अपनी तरफ खींच लेंगे और आपको यही देखने को मिलेगा जो अब हो रहा है पाकिस्तान में। और फाइनली इन्होंने बात की कि पाकिस्तान में अभी हालात कैसे चल रहे हैं। हालात ये हमने रेजिग्नेशंस और बाकी सब चीज़ों की बात तो देख ली। अब Imran Khan की जो है वो भी एक टॉक आई थी जिसमें वो ये कह रहा था कि मेरे बहुत से लोग जो हैं उनको किडनैप कर लिया और ह्यूमन राइट्स को वायलेट कर रहे हैं और साथ साथ मीडिया फ्रीडम भी नहीं है। आज Imran Khan की ये भी एक ट्वीट या पता नहीं मैंने कहाँ देखा था कि उसके घर का इंटरनेट भी बंद कर दिया, विच इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट, क्योंकि आवाज़ तो uh, निकलनी चाहिए। और सोशल वो uh, उसी स्पीच में कह रहा था कि सोशल मीडिया के ज़माने में आप जो है वो आइडियोलॉजी को इस तरीके से ज़बरदस्ती दबा नहीं सकते। अब इनका एक जर्नलिस्ट था इमरान रियाज खान, वो भी इन्होंने पकड़ा और कोर्ट ने बहुत बार ऑर्डर भी दे दिए कि आप उसको पेश कीजिए, तो वो पेश ही नहीं कर रहे। दिस इज़ वेरी स्ट्रेंज कि पुलिस ने पकड़ा, उसकी वीडियो है जब उसको पकड़ा और बाद में वो अभी कहीं गायब है और पुलिस ने कोर्ट में ये बयान दे दिया कि उसको तो हमने छोड़ दिया था, वो उसके बाद कहाँ चला गया वी वी डोंट नो. तो Imran Khan ये एक्यूज़ कर रहा था कि एजेंसीज़ ने या बाकी लोगों ने जो है उसको टॉर्चर ही इतना किया होगा कि वो कोर्ट में पेश करने की हालत में ही नहीं होगा। बट एनी वे लेट्स सी कि ऐसी चीज़ें बिल्कुल ना हो और चीज़ें नॉर्मलसी की तरफ हो। लेकिन जब ये पावर में थे तब ये भी आ, बहुत कुछ करते थे और बहुत जो है वो डेयरिंग चैलेंजेस देते थे। एनी वे लेट्स सी कि पाकिस्तान में इलेक्शंस हो, होते भी हैं या नहीं होते, क्या जो है वो इसी तरीके का सूडो मार्शल लॉ लगा रहता है या फिर इलेक्शंस करके, मोस्ट लाइकली अगर इलेक्शंस करवाते हैं तो Imran Khan ही जीतेगा, अगर फेयर इलेक्शंस होते हैं। अगर नहीं फेयर इलेक्शंस होते तो कोई भी जीत सकता है, anyone that establishment wants to put as the country executive वो होगा ही। बट ये चीज़ें हम देखेंगे। अभी uh, देखने वाली बात यह है कि world cricket cricket world cup के लिए जो है वो पाकिस्तानी टीम ने येस कर दी और ये एक बहुत बढ़िया न्यूज़ है, वेलकम स्टेप है और पूरी दुनिया से जो है वो इंडियन क्रिकेट फैंस इंडिया में क्रिकेट देखने आएंगे और मज़ा करेंगे। Not only Indian cricket fans but also fans from other nationalities, other colours, races, everyone. तो ये एक uh, बहुत ही बड़ा फेस्टिवल होगा इंडिया में देखने के लिए और मज़ा आएगा। उम्मीद करते हैं आपको मेरे विचार अच्छे लगे होंगे। अगर अच्छे लगे हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को thumbs-up ज़रूर कीजिए। अगर चैनल पर नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट ज़रूर कीजिए। आपकी कोई फरमाइश है, आप वीडियो चाहते हैं कोई हमें दिखाना तो वो प्लीज़ comment सेक्शन में हमें ज़रूर बताइए। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक फॉर्म का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे भी आप अपनी फरमाइश जो है हमें दे सकते हैं। इसके अलावा आपकी कोई सजेशन है, कोई फीडबैक है, वो आप नॉन अब्यूजिव लैंग्वेज में comment सेक्शन में दे सकते हैं। तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी शेयर कीजिए ताकि हम अपना व्यू पॉइंट ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचा सकें। तो चलिए मिलेंगे आपको अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए stay safe, stay healthy, bye bye.